जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya excellent YouTube channel पे। आज की डेट में आपको बताने वाले employability skill I T second year के कुछ इंपॉर्टेंट question जो कि परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। यदि आप भी I T second year के छात्र हैं और किसी भी trade से आप I T I करें, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के आप question देखना चाहते हैं तो आपके लिए आज की जो वीडियो होने वाली है खास होने वाली है और खास तरह से ये जो होने वाली है परीक्षा के लिए। तो चलिए आज का question शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं, जितने भी question यहाँ पर बताए जा रहे हैं सब कुछ आपको निमी से यहाँ पर question बताए जा रहे हैं और इसको question को आप कैसे यहाँ पर जान पाएंगे कि कौन सा यहाँ पर question सही है उसके भी आपको जानकारी देने वाले हैं। तो सबसे पहला आप यहाँ पर question देखिए जिसमें पूछा जा रहा है कि the plumber, इसके बाद यहाँ पर आगे खाली स्थान है the pipes yesterday. कहने का मतलब ये कि कल प्लम्बर ने पाइपों की क्या की, तो ऑप्शन ए है मरम्मत, बी ऑप्शन है मरम्मता, सी ऑप्शन है मरम्मत कर रहा था और यहाँ पर दिया गया है मरम्मत की थी। तो देखिए the plumber यहाँ पर है और इसके बाद यहाँ पर आपको खाली स्थान देखने को मिल रहा है, इसके बाद यहाँ पर आपको नाउन देखने को मिल रहा है और यहाँ पर आपको ऑब्जेक्टिव देखने को मिल रहा है। इस तरह से सेंटेंस के अनुसार भी आप इसको पकड़ सकते हैं, मरम्मत की थी, क्योंकि साथियों ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस है। तो ऑप्शन में यहाँ पर आपका जो सही हो जाता है मरम्मत की थी, या आप इसको कह सकते हैं यहाँ पर मरम्मत की भी कह सकते हैं या मरम्मत की थी भी कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा और जैसे आप डी ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पर हरा कलर में ये आपका कवर हो जाएगा। दरअसल दोस्तों आपको बता दें ये जो जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ एक Website के माध्यम से दे रहा हूँ, जैसे कि आप यहाँ पर देखिए employability skill I T second year M C Q type question है और ये आपको यहाँ पर पार्ट वन के अंतर्गत बताया जा रहा है और इस Website का लिंक मैं आपको दे दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जिसे आप चाहें तो यहाँ पर प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। अगला question आपके सामने जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कुमार आगे खाली स्थान अ गुड कारपेंटर, कहने का मतलब ये कि कुमार एक अच्छा बढ़ई है। तो इसमें यहाँ पर क्या लगेगा, कुमार यहाँ पर कौन सा यहाँ पर है, तो ये आपका जो होता है साथियों एक वचन को इंडिकेट करता है, कितने को, एक वचन को। और ये आपका जो बहुवचन होता है तो उसके लिए हम आर का प्रयोग करते हैं, लेकिन यहाँ पर एक वचन है इसलिए हम किसका प्रयोग करेंगे, ईच का प्रयोग करेंगे। तो हम कह सकते हैं carpenter is a good carpenter, sorry Kumar is a good carpenter. तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो हमारा सही हो जाता है ए, सॉरी यहाँ पर डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाता है। तो हम यहाँ पर डी ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका सही हो जाता है डी ऑप्शन, बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं साथियों अगले question को देखिए, जिसमें अगला question यहाँ पर पूछा जा रहा है कि यहाँ पर come tomorrow and fix the door known the sentence is खाली स्थान यहाँ पर दिए गए।
इसमें कहा जा रहा है कि कल आओ और द्वार ठीक करो, यह वाक्य माने ये किस प्रकार की वाक्य है। तो देखिए यहाँ पर ऐसा यहाँ पर लग रहा है कि किसी को यहाँ पर ऐसा कहा जा रहा है कि आपको कल यहाँ पर आना है और यहाँ पर द्वार को ठीक करना है। तो ये एक तरह से क्या हो जाएगा, तो एक तरह से ये हो जाएगा साथियों कि आपको कोई कार्य सौंपा जा रहा है और ये अनिवार्य रूप से आपको कार्य करना ही है। तो ये सेंटेंस में आप देखेंगे, वैसे आप यहाँ पर सेंटेंस देखेंगे तो आपको पांच आपको टोटल यहाँ पर सेंटेंस देखने को मिल जाते हैं, जिसमें यहाँ पर अलग अलग सेंटेंस के अलग अलग आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं वाक्य। तो इसमें जो आपका हो जाता है इम्परेटिव के अंतर्गत ही आता है, अनिवार्य रूप से कहा जा रहा है कि कल आपको इस कार्य को करना ही होगा। तो अर्थात हम कह सकते हैं ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो सही है बी ऑप्शन, अनिवार्य रूप से कहा जा रहा है, इंपरेटिव सेंटेंस में कहा जा रहा है, तो ये बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर हम बी बिल्कुल करेक्ट आंसर मारेंगे। आगे बढ़ते हैं साथियों, अगले क्वेश्चन को देखिए, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि इसमें यहाँ पर कहा जा रहा है कि how effective the C T S training has been the sentence is. आगे हिंदी में आप देख लीजिए, जिसमें कहा जा रहा है कि सी टी एस प्रशिक्षण कितना प्रभावी रहा है, यह वाक्य ये किस तरह का वाक्य है। तो देखिए ये जो साथियों वाक्य आपका आता है एक विस्मयादि बोधक के अंतर्गत, मतलब कि जो एक्सक्लेमेटरी यहाँ पर जो आपका लगा हुआ है आप इस तरह भी पहचान सकते हैं। यहाँ पर देखिए जो यहाँ पर एक्सक्लेमेटरी जो यहाँ पर विस्मयादिक बोधक जो यहाँ पर चिन्ह लगा हुआ है ऐसे, इस तरह भी आप यहाँ पर पहचान सकते हैं। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस का सबसे बड़ा यहाँ पर पहचानने का आसान तरीका होता है कि उसमें जो आपका यहाँ पर जो इस तरह आपका फिगर में लास्ट में आप देखेंगे जब यह क्वेश्चन पूछा जाता है तो लास्ट में ऐसा यहाँ पर मार्क आपको देखने को मिलता है। तो ये विस्मयादि बोधक चिन्ह का होता है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्लिक करते हैं एक नंबर पे और ये आपका सही हो जाता है विस्मयादि बोधक। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, अगले क्वेश्चन को देखिए, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अपने बॉस को संबोधित करते समय आपको खाली स्थान होना चाहिए, असंभव या औपचारिक या और अनौपचारिक, या यहाँ पर आपको कोई भी नहीं ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो सिंपल सी बात है, आप अपने सीनियर को संबोधित करेंगे तो किस तरह संबोधित करेंगे, यहाँ पर आपके यहाँ पर सीनियर को संबोधित करेंगे तो औपचारिक रूप से संबोधित करेंगे। तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है ऑप्शन नंबर सी, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। सी ऑप्शन हम करेक्ट आंसर मारेंगे। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए साथियों। अगला क्वेश्चन थोड़ा सा यहाँ पर लंबा है तो यहाँ पर ऑप्शन और यहाँ पर क्वेश्चन एक में यहाँ पर कवर नहीं हो पाएगा, इसलिए आप हिंदी में इसको देख लीजिए। इसमें पूछा जा रहा है कि ग्राहक ने महिला कार्यकारी से अन्य मोबाइल फोन मॉडल प्रदर्शित करने का अनुरोध किया। ग्राहक ने खाली स्थान मोबाइल की कीमत भी बताने को कहा। तो ये किस तरह हो जाता है, देखिए महिला क्या है साथियों, तो महिला आप यहाँ पर देखिए जो पुरुष होता है उसके लिए हम ही का प्रयोग करते हैं, ऐसे आप समझिए पुरुष जो होता है उसके लिए हम ही का प्रयोग करते हैं, ठीक है।
और ये आपका जो हो जाता है एक आपका होता है सी, तो यहाँ पर महिला के लिए हम सी का प्रयोग करते हैं, लेकिन महिला तो इंडिकेट जो हमारा कर दिया गया सब्जेक्टिव केस में कर दिया गया, मतलब कि सब्जेक्ट के रूप में। लेकिन जब यहाँ पर मोबाइल और यहाँ पर सेंटेंस के अंत में दे रहा है, मतलब कि ऑब्जेक्टिव में होता है, तो ऑब्जेक्टिव में क्या हो जाता है, ही का हीज हो जाता है, ध्यान रखिएगा। और जो सी होता है, सी का क्या हो जाता है, हर हो जाता है। जब इसका आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, जब आप केस पढ़ेंगे, ठीक है, जब आप ग्रामर पढ़ेंगे तो उसमें केस एक आपका एक चैप्टर है, उसमें आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देखने को मिल जाती है। तो इसका यहाँ पर चार्ट एक होता है, उस चार्ट को यदि आप याद कर लेते हैं तो आसानी से इसको समझ पाएंगे। तो यहाँ पर महिला के लिए हम किसका प्रयोग करेंगे, तो यहाँ पर मान लीजिए हम गीता लिख देते हैं, ठीक है, या आप कोई भी अदर यहाँ पर पर्सन ले सकते हैं जो कि महिला का नाम हो, गीता ले सकते हैं, रीता लिख सकते हैं, गंगा लिख सकते हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक आप नाउन की तरह यहाँ पर देखेंगे तो हम इसके लिए यहाँ पर सी का प्रयोग करेंगे। और यहीं हम राकेश, महेश और सुरेश ले लें तो इसके लिए हम किसका प्रयोग करेंगे, ही का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पर इसका जो ये सब्जेक्टिव केस हो गया, ठीक है, और इसका जो ऑब्जेक्टिव केस हो जाता है साथियों, ये आपका हो जाता है ही का हिम हो जाता है और सी का क्या हो जाता है, हर हो जाता है। तो यहाँ पर हमारा जो सही हो जाता है ये आपका क्या है, महिला यहाँ पर कहा जा रहा है कि ग्राहक महिला कार्यकारी, तो महिला का मतलब यहाँ पर क्या सी, और यहाँ पर ऑब्जेक्टिव केस में किसका प्रयोग करेंगे, हम हर का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पर हमारा जो सही होना चाहिए ये आपका यहाँ पर सी ऑप्शन सही होना चाहिए, बिल्कुल सही है, हर का यहाँ पर प्रयोग हमारा सही होगा, यहाँ पर हम सी करेक्ट आंसर मारेंगे। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए, जिसमें साथियों अगला क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा जा रहा है कि I T I प्राचार्य ने मनोज को बुलाया, प्रधानाचार्य ने आगे खाली स्थान है सी टी एस परीक्षा के लिए हॉल टिकट दिखाने के लिए। तो ये किस चीज का प्रयोग करेंगे, तो सबसे पहले आप यहाँ पर देखिए प्रधानाचार्य किसको बुला रहे हैं, तो सी टी एस परीक्षा के लिए हॉल टिकट दिखाने के लिए यहाँ पर बात कर रहे हैं, और ये किससे कह रहे हैं, तो मनोज से कह रहे हैं। तो मनोज क्या है, मनोज यहाँ पर जो प्रयोग किया जा रहा है साथियों एक नाम है, और ये कैसा नाम है, तो ये पुरुष का नाम है, तो पुरुष में क्या हो जाता है, ही हो जाता है, ठीक है, मैंने आपको ऊपर बताया। और यहाँ पर जो ही है उसके लिए कर रहा है, तो मनोज को क्या करेंगे, उसे हम कह सकते हैं। और यहाँ पर जो आपका सही हो जाता है साथियों, बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं, आप इंग्लिश में भी इसको पढ़ना चाहे तो इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं the the I T I principal called Manoj, the principal asked, और आगे खाली स्थान है टू the सो, आगे यहाँ पर खाली स्थान है hall ticket for the C T S examination. तो इस तरह आप इसको पढ़ के ध्यान से आप समझ सकते हैं। तो इसमें देखिए क्या होगा, पहले तो ऑब्जेक्टिव केस यहाँ पर फिल किया जाएगा, तो ही, जो ही है उसका क्या हो जाएगा, हिम हो जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाता है, हीज हो जाता है, तो उसे उसका यहाँ पर आपका जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए ये बिल्कुल आपका सही हो जाता है। लिंक मैं आपको दे दूंगा इस Website का इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जहां से आप आसानी से पढ़ सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने जिसमें पूछा जा रहा है कि नमस्ते आप कैसे हैं, क्या हो रहा है, ये खाली स्थान है। देखिए यहाँ पर क्या लगा गया है, यहाँ पर question मार्क लगा गया है। और question मार्क किस में लगता है, तो ये आपका जो लगता है साथियों किस में लगता है, तो किसी से आप क्वेश्चन पूछते हैं तो उस समय हम क्या करते हैं, यहाँ पर question मार्क यहाँ पर लगा देते हैं। तो ये आपका जो हो जाता है साथियों कौन सा ऑप्शन सही हो जाता है, तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है इंफॉर्मेशन के लिए यहाँ पर अनौपचारिक संचार का ये आपका यहाँ पर कार्य हो जाता है। ऑप्शन नंबर जो सही हो जाता है यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, सभी लोग मिला लीजिएगा। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन आपके सामने जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आप काम पर कैसे आते हैं, आपकी योग्यता क्या है। यहाँ पर भी question मार्क लगाया गया। ये खाली स्थान के उदाहरण है, ये किस तरह के उदाहरण है, किसी के बारे में आप पूछ रहे हैं उसका पर्सनल जीवन से, तो ये किस तरह के उदाहरण के अंतर्गत आएगा। तो साथियों ये जो आपका आएगा औपचारिक के अंतर्गत आएगा। किसके अंतर्गत, औपचारिक के अंतर्गत। और यहाँ पर आपको जो देखने को मिल रहा है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आपको करेक्ट देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर आपका जो सही हो जाएगा साथियों ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए। अगला क्वेश्चन आपके सामने जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि यदि आप किनारा स्टोर में अर्थात किराना स्टोर में अपने पर्यवेक्षक से मिलते हैं तो आप होंगे, यानी किस तरह के होंगे, आप मुंह मोड़े और चलते जाएंगे। देखिए कोई भी आप किराना दुकान पे जाते हैं, पर्यवेक्षक से मिलते हैं, तो आप उस समय क्या करेंगे, उस समय साथियों आप उसे औपचारिक रूप से आप मिलेंगे तो आप यहाँ पर उसे नमस्कार भी कह सकते हैं या आपको जो भी जानकारी चाहिए या जो भी आपको यहाँ पर सामान लेना उसको आप ले सकते हैं। तो ये किस तरह आ जाता है, ये एक आपका औपचारिक के अंतर्गत आ जाता है। और यहाँ पर जो आपको देखने को मिल रहा है ऑप्शन में यहाँ पर सी ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो हम सी ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए साथियों। अगला क्वेश्चन आपके सामने जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि जब आप किसी प्रशिक्षु से पेचकस उधार लेते हैं तो आपको कहना चाहिए। देखिए कोई भी आप यहाँ पर वर्कशॉप में कार्य करें, मान लीजिए आप I T I करें और I T I के वर्कशॉप में आप काम कर रहे हैं, उस समय आप किसी भी चीज़ को आप किसी भी स्टूडेंट से लेना है या अपने सहपाठी से या अपने मित्र से लेना है, तो उस समय आप उससे क्या कहेंगे, तो उस समय आप साथियों क्या करें, क्या आप मुझे अपना पेचकस दे सकते हैं, ऐसे आप कहेंगे, या आप कहेंगे क्या आप मुझे अपना पेचकस देंगे, मतलब एक तरह से क्या करेंगे, एक क्वेश्चन की तरह यहाँ पर क्या लगाएंगे। तो ये जो आपका आ जाता है साथियों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर, बी ऑप्शन आपका सही हो जाता है, ध्यान रखिएगा। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, जिसमें यहाँ पर अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कंपनी ने बढ़ई को दिए गए आयामों के साथ एक बॉक्स डिजाइन करने के लिए कहा, जब उसे मंजूरी मिली तो उसने कंपनी के लिए कई और खाली स्थान बनाए, तो क्या बनाया होगा। तो देखिए यहाँ पर डिब्बा या अलमारी या बॉक्स या रबर, तो इसमें कोई भी चीज बनाया जा सकता है, लेकिन आप इसको ध्यान से पढ़ेंगे तो यहाँ पर क्या लिखा गया है, बढ़ई लिखा गया है। और बढ़ई साथियों क्या बना सकता है, तो ऑप्शनों में आप देखिए डिब्बा बना सकता है या अलमारी बना सकता है या बक्से बना सकता है या नंबर बना सकता है। तो जाहिर सी बात है वो अलमारी बनाएगा, तो हम यहाँ पर सॉरी यहाँ पर बक्से बनाएगा, अलमारी भी बना सकता है और यहाँ पर बक्से। तो यहाँ पर आप मारेंगे ऑप्शन नंबर जो कि यहाँ पर सी बिल्कुल सही हो जाता है, सी ऑप्शन हम सही मारेंगे। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन आपके सामने है साथियों क्वेश्चन नंबर तेरह, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि भव्य, बड़ा, पतला, लंबा, चौकोर और चमकीला, नुकीला, कठोर खाली स्थान के उदाहरण है। ये किसके उदाहरण है? तो ये साथियों वर्णन करने वाले शब्द है। क्या करने वाले? वर्णन करने वाले शब्द है। किसी भी यहाँ पर वस्तु का ये क्या है? नाम है। इसको हम क्या करते हैं? उसको नाम से यहाँ पर पुकारते हैं। जैसे कि यहाँ पर लंबा है तो यहाँ पर क्या है, वो लंबा है तो उसको नाम से बनाते हैं, उसको बुलाते हैं कि उसकी जो क्वालिटी है वो क्या है, वो लंबा है। और इसी तरह यहाँ पर भव्य है, बड़ा है, ये सब इसके अंतर्गत आ जाता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो सही हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर चौदह को देखिए, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि मुझे कार्यस्थल की सुरक्षा के बारे में शिकायतें मिली है, कृपया उन्हें तुरंत जांचें और मेरे साथ विवरण साझा करें। यह उदाहरण है, ये किस तरह का उदाहरण है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन को आप यहाँ पर ध्यान से देख लीजिएगा। और ये जो आपका आता है साथियों अनौपचारिक कार्यस्थल संचार के अंतर्गत आता है, सॉरी औपचारिक कार्यस्थल संचार के अंतर्गत आता है, नीचे वाला दब गया। तो यहाँ पर जो आपका सही हो जाएगा साथियों, यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। डी ऑप्शन यहाँ पर दब गया गलती से, इसको यहाँ पर आप करे इनकरेक्ट कर लीजिएगा और ये जो है आपका बिल्कुल सही हो जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि टेबल, तार, सॉकेट, केबल, हथौड़ा, कील, पाइप, मोटर, रेफ्रिजरेटर के उदाहरण है। ये किसके उदाहरण है? तो साथियों ये जो आपके उदाहरण आते हैं किसके, ये आपके जो उदाहरण आते हैं टेबल, तार, सॉकेट, ये जो आपके आते हैं कार्रवाई के शब्द है या सर्वनाम के मतलब कि प्रोनाउंस के हैं या वर्णन करने वाले शब्द है। तो ये क्या है? ये आपका नामकरण शब्द है। क्या है साथियों? इसको नामकरण यहाँ पर दिया गया कि इसको इस नाम से जाना जाता है। तो ये आपका जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि फिक्स, नाप, पुल, लिफ्ट, ग्राइंड मशीन ऑपरेट के नाम है, सर्वनाम के हैं या कार्रवाई के नाम है या वर्णन करने वाले शब्द है या नामकरण शब्द है। तो साथियों ये जो आपके आते हैं किसके अंतर्गत आते हैं? कार्रवाई के शब्द के अंतर्गत आते हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अल्प विराम, पूर्ण विराम, प्रश्नवाचक चिन्ह, खालिस्तान के उदाहरण है। ये किसके उदाहरण है? तो साथियों ये जो आपके उदाहरण आते हैं विराम चिन्ह के, किसके आते हैं? विराम चिन्ह के उदाहरण के अंतर्गत आते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आपसे अनुरोध है कि दिए गए कार्य को सोमवार तक पूरा कर लें। यह खाली स्थान का उदाहरण, ये किस तरह का उदाहरण है? असमवाय का उदाहरण है या औपचारिक का उदाहरण है या यहाँ पर दिया गया अनौपचारिक संचार या मौखिक संचार दिया गया है। लेकिन साथियों यहाँ पर जो आपका सही हो जाता है वो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाता है, औपचारिक संचार के अंतर्गत ये चीजें आती है।
आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, जिसमें पूछा जा रहा है कि हाव भाव, चेहरे के भाव, आंख से संपर्क करना खाली स्थान के उदाहरण है, ये किसके उदाहरण है? तो साथियों ये जो आपका आता है नॉन वेरेबल कम्युनिकेशन के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पर आपका जो सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखिए, जिसमें यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अभिवादन आपको खाली स्थान में मदद करता है, ये किस में मदद करता है? तो किसी ऐसे व्यक्ति के साथ संबंध स्थापित करने में मदद करता है जिससे औपचारिक और अनौपचारिक स्थितियों में हम मिलते जुलते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपको मैच करता हुआ दिखेगा ए, ए ऑप्शन हम बिल्कुल करेक्ट आंसर मारेंगे, ये ऑप्शन हमारा सही हो जाता है। दोस्तों इस तरह के डेली आप क्वेश्चन पढ़ना चाहते हैं तो प्लीज इस वीडियो पर एक लाइक करें और चैनल पे नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।